नमस्कार इंडिया तमाशार में मैं जोती पांडिया आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो शलिए रुख करते हैं कुछ बड़ी ख़बरों की तरफ बिदेश भीजने के नाम पठगी बनावटी पासपोर्ट और बीजा तयार कर बेरोजगारों को बिदेश में नौकरी दिलाने के नाम पठगी करने वाले एक गिरोग को मुंबई क्राइम ब्रांच यूनिट आर्ट में गिरफतार किया है इन्ठगों का नाम तारक मंडल, जियंत कबर मंडल, मुईनुदीन गोलडर, इस्पोरिस शेख, अब्दुल शेख और मैनुदी इंस सेख है ये सभी आरुपी पस्चिम बंगाल के रहने वाले हैं ये लोग मलाड के इन्फरिटी मॉल में मुंबईी स्रीक कंसल्टीन सी नाम का ओफिस खोल कर बिरजगारों और जरुतमत लोगों को बीदीस में नौकरी दिलाने का लालच देकर बनावट इंप्लॉइमेंट लेटर, कॉंट्रिक लेटर, इन्विटेशन लेटर, बनावट बीजा तयार कठागी करते थी पुरिस ने चापा मार कर दोसों से भी ज़्यादा पासपोर्ट, बनावट बीजा, एसपी लैप्टॉप के अलामा कई समान बरा मत किया है प्रतियक युवक से ये लोग 80,000 रुपे लेते थे और एक लाग तक भी लेते थे क्राइम ब्रांच के अधिकारी इना रुपियों से गहन पूछ ताश कर रही है मुंबई शहर के क्राइम ब्रांच, यूनिट आर्ट यापे कारे रद एप्याई मनोर कारंडे इनको एक गुप्त सूचना मिली हुई थी, जिसके तहट मुंबई के मालाड इलाके में इवर्शाहिन नगर मॉल में मुंबई स्री कंसल्डनसी इस तरह की एक संस्ता बनाके इस तरह का एक बिजनेश शुरू करके कुछ व्यक्ति बेरोजगार यूकों को लड़कों को यहाँ पे नोकरी देने के बहाने से उनकी ठगी कर रहे है, उनको उनसे चिटिंग कर रहे है, इस तरह की बात उनको पता चली थी इसके तहट यूरिट आट ने वहाँ पे रेट का आयोजन किया था, जिसके तहट वहाँ पे छेल लोग हमें मिले उनसे पूछा गया उनके पास इस तरह का कोई भी employment चलने का registration या अन्य कोई license या अन्य कोई document है जिस पर उनके पास किसी भी document उपलब्द नहीं थे छे लोगों के जब हिरासत लेने के बाद में हिरासत में लेने के बाद जब वहां की सर्च किया गया तो वहां पे 41 इनन पासपोर्ट परामत हुए साथ में इनका यूरेटक यूरेटक इस company के अलग-अलग forged document भी employment के बारे में मिले थे साथ में fake visa भी वहां पे मिले थे इसके बाद में police station में इस तरह का अपराद दर्च किया गया अपराद दर्च करने के बाद में शे व्यक्तियों को हिरासत मे लेके अरेश्ट कर लिया गया था हिरासत मे लेके अरेश्ट die उनको किया उनके नाम के बाद में ये भी पता चला है कि इनका एक विरो है इसके पहले भी इन पे वेश्ट बंगाल में इस तरह का अपरा दर्ज हुआ है वहां से भाग के आए हुए है साथ में यहां पे आने के बाद इनों ने इस तरह का एक फरजी एंप्लोईमेंट सेंटर शुरू किया था और इसके तरह रश्या देश में जाने के लिए वहां पे एंप्लोईमेंट देने के लिए बेरोजगार योगों को वह इस तरह से ठकते थे करिब करिब एक जॉब के लिए 80,000 से 1,001 रुपए तक के लिए ने के बाद सामनी आई है और इनके लिए वो खोश डॉक्यूमेंट या फर्जी दस्ताइवज उनको दिया करते थे इनमें काफी लोगों को ठगी करने के बाद उनको जालसाजी करने के बाद में कुछ दिनों के बाद अपना यहां का सेंटर बंद करके अन्य राज में जाने का भी इनका इस तरह का प्लान था इस तरह की बाद सामने आई है जब initial investigation में उनके account के बारे में चेक किया गया तो पता चला कि 30 लाग से ज़्यादा रूपय का transaction पी हुआ है और इसमें यह आरोपयों के information पे आज एक जगर पे छपा मारी की गई थी जहाँ पे 100 से ज़्यादा पासपोर्ट मिले है इस अपराद में करीब करीब देवसों से 200 पासपोर्ट और उससे सम्मंदित वेक्ती जिरको चिट किया गया है इस तरह की बात सामने आई है हमने आरोपयों का investigation के लिए 18 तरिक तक पीसी हमें मिली है पुलिस का study में इस अपराद में और कितने लोग शामील है इसने कितने लोगों को अब तक इस तरह से दोकादड़ी या ठगी किये इस तरह के हम investigation कर रहे है धन्यवाद